शादी के बाद मैं तुम्हारी मा को अपनी मा समझूंगी मम्मी जी आप अपनी हद में रहना तो बहुत अच्छा है तुम्हारी मम्मा की स्माइल कितनी क्यूट है ना एकदम बेबी जैसी साइको है क्या तुम्हारी मा बाद बाद पर मुस्कुराती रहती है कोई कामदाम नहीं है क्या सच बोलू देवी है तुम्हारी मा देवी चुडल है तुम्हारी मा एक नमबर के चुड़ल मैंने कुकिंग क्लासिस जॉइन की है शादी के बार एक से एक डिशिस बना के खिलाऊंगी अरे आज खाने में क्या बनाया है टिंडे बनाए है आज फिर टिंडे कुछ कहा तुमने नहीं टिंडे और तुम्हारे हाथ के वाह आई लव टिंडे कल भी खालूंगा एक पानी पुरी एक पानी पुरी मेरी तरफ से आ करो अरे एक रोटी दे देती अंदर पढ़िये किचिन में जा लेलो मेंदी लगा रखिए हाथों में नवाब साब चोटी का नाम रखेंगे बॉबी और बड़ी बली का नाम रखेंगे सैनी मैं निकला ओकटी लेके ओर रस पे पर ओ सरक में मम्मी राचो नहीं माम रहा आ की बताओं तुम दोनों को मम्मी ये कुट्टा नहीं मान रहा अरे Game of Thrones I like this show very very much सारे episodes देखे है मैंने सुख में दुख में साथ निभाना था जीते जीना दूर जारा तुम्हें पता है मैंने तुम्हें येस क्यों बोला क्योंकि बहुत क्यूट हो तुम शकल देखे अपनी अधराग जैसे हो रखे हो नजाने कहां कहां से बढ़ रहे हो मेरी सूना मेरी बाबू मेरी जानू बंटी के पापा ओ बंटी के पापा इस आदमी ने अलग दिमाग खराब कर रखा है अरे क्या कर रहे हो तुम क्या कर रहे हो मतलब ओफिशल गर्फ्रेंड हो तुम्हारी अरे सुनो जरा अंदर आओ न शरम करो शरम सटिया गए हो बड़ा पे में मैं तो पहुत ओपन माइंडिर हूँ ये वर्मा की बीवी तुम्हें देखकर मुस्कराती क्यों रहती है? तुम जैसे कहोगे मैं वैसे ही धर में एड़्जस करूँगी ये घर मेरा है या तुम्हारा? तो किसके चलेगी घर में? जानू सुनू न कान में मैं ले क्या? बहरे हो गयो कितना कम बोलती हो तुम सुमान अरी शर्मा जी की बेटी का चक्कर है न वो नहीं जो छोटे-छोटे कपड़े पैन की कुट्टा गुमाती है मिश्रा जी के किराहदार की बेटे से चल रहा है और फिर ना अरी सो गई मेरी तो कुछ सुनते ही नहीं है जिंदकी बरवात हो गिया इनको आता ही नहीं है इनको पता ही नहीं है हाई मैं हूं काकुल और मैं हूं लोफ्या और आपने अभी अभी हमारा वीडियो देखा है अनार कली वाइंज पे अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सुब्स्क्राइब करिये और शेयर भी और अपने दोस्तों को टाइब करना मत भूलियेगा तैं है अप्यू